राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान के तहत अब तक 48 करोड़ तिरानवे लाख से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक कल कोविड के बयालीस हजार नौ सौ बयासी नए मामले सामने आए हैं। वहीं इकतालीस हजार सात सौ छब्बीस मरीज ठीक भी हुए हैं। इन्हें मिलाकर अब तक स्वस्थ होने वालों की संख्या तीन करोड़ नौ लाख चौहत्तर हजार से अधिक हो गई है। देश में इस समय कोविड से ठीक होने की दर सत्तानवे दशमलव तीन सात प्रतिशत है। इधर प्रदेश में औसत पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव तीन दो प्रतिशत है। प्रदेश में कोविड 19 के सक्रिय मामलों की संख्या एक हजार नौ सौ छह है। प्रदेश के पाँच जिलों राजनांदगांव, बेमेतरा, कबीरधाम, मुंगेली और गौरेला पेंड्रा मरवाही में आज कोरोना संक्रमण का एक भी मामला सामने नहीं आया। प्रदेश के 27 जिलों में अभी संक्रमण की दर एक प्रतिशत से नीचे है। इन जिलों में संक्रमण की दर शून्य प्रतिशत से लेकर शून्य दशमलव आठ चार प्रतिशत के बीच बनी हुई है। केवल सूरजपुर जिले में संक्रमण की दर एक प्रतिशत से अधिक है, जो एक दशमलव चार नौ प्रतिशत के आसपास बनी हुई है। प्रदेश में कोरोना की रोकथाम के लिए केरल और महाराष्ट्र से आने वाली रेलों और एयरपोर्ट पर टीकाकरण किया जाएगा। साथ ही यात्रियों को आरटीपीसीआर टेस्ट भी कराना अनिवार्य होगा।